हेलो हाय नमस्कार दोस्तों, मैं अमित कुमार और आप देख रहे हैं webkaro youtube चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा Facebook instant article सेटअप कैसे करते हैं। अगर आपके पास कोई Facebook page है और सेटअप करना चाहते हैं तो ये वीडियो देखते रहिए कंप्लीट। इस वीडियो में बताएंगे फ्रेंड। टू वीक पहले आप देख सकते हो यहाँ पे एक वीडियो बनाते हैं how to make money on Facebook instant article, Facebook instant article से पैसे कैसे कमाए, जिसमें मैं आपको प्रूफ भी दिखाया था Facebook instant article का 800 डॉलर मैंने अर्निंग किया था सिर्फ एक महीने में, तो मैं उसमें प्रूफ दिखाया था। प्लस काफ़ी क्वेश्चन आते हैं उस वीडियो में, कैसे सेटअप करना है, page कितने लाइक्स होना चाहिए, page कितना दिन पुराना होना चाहिए, सारा कुछ जितने भी क्वेश्चन आते हैं मैं इस वीडियो में सॉल्व करूंगा। अगर आपके पास भी कोई अभी भी क्वेश्चन है तो प्लीज़ कमेंट कीजिएगा इस वीडियो में, मैं उसको भी सॉल्व करूंगा, रिप्लाई करूंगा बहुत ही फास्ट। तो अगर आप ऐसे ही इंटरेस्टिंग वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, नोटिफिकेशन ऑन कीजिए ताकि ऐसी वीडियो की अपडेट मिलती रहे। तो बात करते हैं कैसे आप Facebook instant article सेटअप कर सकते हैं और कैसे आप पैसे कैसे कमा सकते हैं, या फिर या फिर Facebook instant article सेटअप करने में क्या क्या प्रॉब्लम आ सकती हैं, सब कुछ आपको इस वीडियो में बताएंगे। जैसा कि आप देख सकते हो मेरे पास एक Website है और यहाँ पे मैं आपको ओपन करके दिखा देता हूँ। Website को ओपन किए, आप देख सकते हो ये Website है और आप देख सकते हो ये वर्डप्रेस पे बना है। तो अगर आपकी Website वर्डप्रेस पे है और उसको सेटअप करना चाहते हैं Facebook instant article, तो बहुत ही ईजी है, आसानी से सेटअप कर सकते हैं। बस आप इस वीडियो को देखिए, बस स्टार्टिंग में आप लोग टेंशन में हो जाते हैं कि कैसे सेटअप करना है, क्या करना है। अगर आप इस वीडियो को कंप्लीट देखते हैं, थोड़ा भी स्किप नहीं करते हैं, तो मैं आपको बता दूँ इस वीडियो के देखने के बाद से आपका Facebook instant article सेटअप हो जाएगा और बहुत ही फास्ट आपका अप्रूवल मिल जाएगा। तो देख सकते हो Website काफ़ी यूनिक है, अच्छा लुक है, आप देख सकते हो यहाँ पर। और यहाँ पर देखने के बाद से सबसे पहले ये Website ओपन हो गया। अब आपको यहाँ पे Facebook instant article सेटअप करना है तो आपके पास कोई ना कोई page होना चाहिए। तो जैसा कि आप देख सकते हो मैं अपने Facebook अकाउंट में लॉगिन हूँ और यहाँ पे page पे क्लिक करता हूँ तो मेरे पास आप देख सकते हो द न्यूज लाइव 24 एक page है और आप देख सकते हो फोर्थ यहाँ पे 435 लाइक्स हैं, 435 लाइक्स हैं। तो इस पर कैसे सेटअप करना है वो मैं आपको बताऊंगा। तो यहाँ पे देखिए page पे मैं क्लिक करता हूँ, काफ़ी यूजर कहते हैं 1000 लाइक्स होना चाहिए या फिर दस हज़ार लाइक्स होना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं है। जैसा कि आप देख सकते हो ये सारा लाइव है, तो वीडियो के साथ बने रहना। तो यहाँ पर आप देखिए पब्लिशिंग टूल है, जैसे ही आप page में आ जाएंगे, लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे पब्लिशिंग टूल है। बस आपका page थ्री मंथ ओल्ड होना चाहिए। और लास्ट में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप सेटअप कर सकते हो, एक trick मैं आपको बताऊंगा, वो भी आप देखिएगा। तो यहाँ पे आने के बाद से सबसे पहले आप देखिए यहाँ पर लिखा है फेस, यहाँ पर instant आर्टिकल, आप देख सकते हो यहाँ पर लिखा है instant आर्टिकल, उसके नीचे है कॉन्फ़िगरेशन, फिर मोनेटाइजेशन, प्रोडक्शन, आर्टिकल डेवलपमेंट। सबसे पहले आपको कॉन्फ़िगरेशन पे क्लिक करना है। इस वीडियो में मैं आपको बताया था कि कैसे आप कॉन्फ़िगरेशन कर सकते हैं। इस वीडियो का लिंक मैं वीडियो के आई बटन पे या फिर लास्ट में दे दूंगा, आप उसको देख लीजिएगा। और वर्डप्रेस पे मैं सेटअप करना इससे पहले बता चुका हूँ, आप देख सकते हो टेन मंथ पहले आप देख सकते हो दो वीडियो बनाया था। blogger पे सेटअप करना बता चुका हूँ। अगर आप ये वीडियो देख रहे हैं blogger पे सेटअप करना चाहते हैं तो आप इस वीडियो को देख लीजिएगा, टेन मंथ पहले आप वीडियो में जा कर के चेक कर सकते हैं, आई बटन पे आप इसका लिंक मिल जाएगा। फिलहाल मैं बता रहा हूँ वर्डप्रेस के लिए कैसे सेटअप करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आने के बाद सबसे पहले आपको करना क्या है, देखिए स्टेप वन में आपको करना क्या, आपकी Website पे ये जितने भी कंडीशन है ये आपको फॉलो करना है, ठीक है। उसके बाद से यहाँ पर सेकंड में आपका रिव्यू में जाएगा जब आपके टेन आर्टिकल हो जाएंगे, यानी कि जो ये आपका Website है इसके अंदर आप टेन पोस्ट लिखेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक आ जाएंगे। जब आप क्लेम करेंगे यूआरएल को आ जाएंगे, उसके बाद से ये रिव्यू में जाता है। तो काफ़ी यूजर रिव्यू में जाता है तो टेंशन में होते हैं, मुझे काफ़ी मैसेज आ रहा है सर अप्रूवल नहीं मिल रहा है काफ़ी दिनों से। जैसे कि आप Adsense के लिए अप्लाई करते हैं तो टू वीक थ्री वीक रिव्यू में जाता है, वैसे ही आप यहाँ पे रिव्यू में जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे एक एरर आया, जैसा कि आप देख सकते हो आप में से कोई यूजर मुझे कॉमेंट किया था, तो मैं ये वीडियो बना रहा हूँ ताकि ऐसे सभी को हेल्प मिल सके और ये जो भी इनके साथ हुआ है आपके साथ ना हो। तो यहाँ पे मिसिंग लोगो दिखा रहा है, तो सबसे पहले एक प्रॉब्लम आप देख सकते हो यहाँ पर मिसिंग लोगो, यानी कि लोगो इनका जो है कि अभी नहीं मैच नहीं कर रहा है या फिर मिसिंग बता रहा है। तो यहाँ पर आप देखिए एग्जांपल के लिए ये यूआरएल दिए गए हैं, तो ये यूआरएल में इनका इशू है, आप देख सकते हो कंटेंट वार्निंग यहाँ पर दिखा रहा है। तो इसको आपको करना कि अपनी Website में जो भी ये पोस्ट लिखे हैं, जो टाइटल है उनको मैच करना है और थोड़ा सा इनको एडिट करके अपने हिसाब से ऑप्टिमाइज करना है। फिर आपको यहाँ पर देखिए सबमिट रिव्यू में डालना है। जब टेन पोस्ट आ जाएंगे सबमिट रिव्यू में जाएगा। रिव्यू में जाने के बाद से आपका स्टेप टू में आप देख सकते हो अभी करना क्या है, टूल्स के अंदर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद से यहाँ पर Website को कनेक्ट करना है, आप देख सकते हो ये Website कैसे, बस दो चीज़ें आपको ध्यान में रखना है। यहाँ पे Website का यूआरएल एंटर करना है, डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट कॉम जो भी Website का नाम है डॉट इन डॉट कॉम यहाँ पे इंटर कर देना है। यहाँ पे एच टी टी पी लगा है, ठीक है। तो ऑटोमेटिक ये नीचे आ जाएंगे, ये वाला बिना डब्ल्यू डब्ल्यू डॉट कॉम जो भी है, यहाँ पे देखिए ये वाला यूआरएल आप देख सकते हो, ये वाला आ जाते हैं जब आप यहाँ पे क्लेम करते हो। बट उससे पहले जो भी आप आर्टिकल लिख रहे हो अपनी आप जो अपनी Website पे, वो Facebook Page पे कैसे आएंगे, इसके लिए आपको एक प्लगइन यूज करना होगा। जैसे कि ये प्लगइन आप देख सकते हो Facebook instant article, बस ये कॉपी करना और आपको करना क्या है, यहाँ पर प्लगइन में आना है और यहाँ पर आने के बाद से मैं पेस्ट करता हूँ, ठीक है। हो सकता है कि ये प्रोसेस आप किए हो फिर भी नहीं हो रहा, तो मैं आगे बताऊंगा। थोड़ा सा यहाँ पे मैं रोकना चाहूँगा, पानी पी लूँ। ओके फ्रेंड, तो जैसा कि आप देख सकते हो अभी मैं ये सर्च किया हूँ Facebook instant article, instant article मैं केवल सर्च करता हूँ, ठीक है। यहाँ पर लिखे प्लगइन में जा करके instant आर्टिकल, तो आप देख सकते हो ये instant article for W P और ये साठ हज़ार प्लस इंस्टॉल है, अभी एक्टिव है। तो यहाँ पर ये प्लगइन एक्टिव एक्टिव है, तो इंस्टॉल करने के बाद से आपको नीचे ये प्लगइन मिल जाएगा, तो यहाँ पर आपको क्लिक करना है। अब यहाँ पर देख सकते हो Facebook Page आईडी, बस आपको कुछ नहीं करना है, ये page आईडी है आपका और इसको आप कॉपी कर ले। यहाँ पर कॉपी करने के बाद से आप चाहो तो हेडर में जाके इसको पेस्ट कर सकते हो, यही आईडी यहाँ पे भी शो हो रहा है। कॉपी करना और पेस्ट करना और सेव कर देना है, और कुछ इसके अंदर नहीं करना। जब आपका अप्रूवल मिल जाएगा तो ऐड सेटअप करना है, ठीक है। तो यहाँ पे सेव कर देना है। सेव करने के बाद से जो पहला यहाँ पे काम है आपका कंप्लीट हो जाएगा। सेकंड यहाँ पर आप देखिए प्रोडक्शन RSS feed, ये सबसे इंपॉर्टेंट है और इसके अंदर अभी कोई एरर नहीं है, आप देख सकते हो ये यूआरएल है। मैं एक बार जूम कर देता हूँ इसको।
तो जैसा कि आप देख सकते हो ये यूआरएल है और आप देखिए यहाँ पे Website का नाम स्लैश फीड स्लैश फीड लिखा है, फिर स्लैश instant हाइफन एडमिन, यहाँ पे सॉरी आर्टिकल लिखा है। इतना आपको डालना है यहाँ पे यूआरएल ऐड करने के बाद बस आपको सेव कर देना है। सेव करने के बाद से यहाँ पर सेव कर देना है। मैं इसको रीसेट करता हूँ, जूम आउट करता हूँ, ठीक है। ये देखिए आपको यहाँ पे करने के बाद से बस आपको फीड रिक्वायर्ड यहाँ पे एच टी टी पी ऑथराइजेशन यहाँ पे कोई यहाँ पे चेक नहीं करना है इसमें, ठीक है। अगर आपका यहाँ पर वर्डप्रेस पे है साइट तो बस आपको सेव कर देना है। उसके बाद से डेवलपमेंट आरएसएस जो आरएसएस फीड है, अब यहाँ पे ऑडियंस नेटवर्क स्टाइल सबसे इंपॉर्टेंट है, जो कि आप देख सकते हो स्टाइल के अंदर यहाँ पे मिसिंग बता रहा था, हमारा लोगो मिसिंग बता रहा था, ठीक है। यहाँ पे मिसिंग लोगो, तो लोगो लगाने के लिए सबसे पहले आपको यहाँ पर करना क्या है, स्टाइल पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखिए लिखा है ऐड स्टाइल, ठीक है। ऐड स्टाइल पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे लोगो का ऑप्शन आएगा, यहाँ पर लोगो लगा लीजिएगा। अगर टाइटल वगैरह रखना चाहते हैं तो रख सकते हैं। मैं यहाँ पे लोगो सेलेक्ट कर लेता हूँ। देखिए ये साइज का नहीं है लोगो, आपको यहाँ पे देखिए साइज का बनाना होगा, यहाँ पे साइज दे रहा है तो ये ले नहीं रहा है, बट मैं आपको बता देता हूँ यहाँ पे इस साइज का आपको लोगो लगाना होगा, ठीक है। मैं यहाँ पे कैंसिल कर देता हूँ, जो एरर है आपका फिक्स हो जाएगा। फिक्स होने के बाद से आपको करना क्या, देखिए मैं इसको कैंसिल करता हूँ, ठीक है। बाकी सेटिंग के अंदर आपको कुछ नहीं करना है, ठीक है, इसको छोड़ दीजिए वैसे ही। और ईमेल नोटिफिकेशन के लिए आप देख सकते हो फीड instant आर्टिकल ब्लॉग, जब भी आप ब्लॉग करेंगे नोटिफिकेशन जाए अपनी Website पे, जब instant आर्टिकल जब आएंगे या पोस्ट, जब अपने ब्लॉग पे पोस्ट करेंगे instant आर्टिकल के थ्रू आपके page पे आएंगे तो आप नोटिफिकेशन देना चाहते हैं, जो भी आपके लाइक्स किए होंगे page को उनको नोटिफिकेशन जाए तो आप चेक कर सकते हो। तो यहाँ पे चेक करके मैं सेव कर देता हूँ, ठीक है। ठीक है, अब इतना कुछ करने के बाद से और कुछ नहीं करना, बस यही चीज़ें हैं। बस आपका यहाँ पे जैसे ही आप करेंगे प्रोडक्शन आर्टिकल में आपके जितने भी आर्टिकल है आपकी Website के थ्रू यहाँ पे आएंगे, आने के बाद से आपका रिव्यू में जाएगा और रिव्यू में जाने के बाद से फिर आपका अप्रूवल मिल जाएगा, और कुछ नहीं है इसके अंदर। डेवलपमेंट आर्टिकल में यहाँ पे आपको लाइव जो भी चीज़ें होंगी यहाँ पे instant आर्टिकल दिखाई देंगे। तो अभी आपको थोड़ा सा वेट कर लेना चाहिए और वेट करने के बाद से जैसे ही अप्रूवल मिलेगा तो हो जाएगा। तो I think आपको पता चल गया होगा Facebook instant article setup कैसे करते हैं और कैसे आप अपना Facebook page मोनेटाइजेशन ऑन करके पैसे कमा सकते हैं। बट उससे पहले आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जो आपके Facebook instant आर्टिकल पे जितने भी पोस्ट आएंगे टोटल टेन के व्यू आएंगे, यानी कि जो आप आर्टिकल शेयर करेंगे दस हज़ार प्लस व्यू आएंगे तो भी आपका अप्रूवल मिलेंगे। और ये लाइक्स इंपॉर्टेंट नहीं है लेकिन व्यू इंपॉर्टेंट है, तो आप व्यू लाएंगे तभी आपका अप्रूवल मिलेगा। बाकी आपका Facebook page थ्री मंथ ओल्ड होना चाहिए। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको इससे रिलेटेड भी कोई भी क्वेश्चन आ रहा है, अभी भी डाउट है, तो नीचे कमेंट कर सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई करूंगा या फिर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा, जल्दी उसको सॉल्व करने की कोशिश कोशिश करूंगा। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।